हमारे गुजरात में ना जब भी सातम आती है ना, तब मेरी मम्मी ये वड़े ज़रूर से बनाती है। ये पूरे ज्वार और दही से बने हुए वड़े हैं, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बनते हैं और काफ़ी दिनों तक इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो जब sitra satam आती है तब इसे हम ज़रूर से बनाते हैं। गुजरात की ये बहुत ही ऑथेंटिक और पॉपुलर डिश है, तो इसे बनाना आज हम सीखेंगे हमारे इस वीडियो में। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दही। तो दही मैंने नॉर्मल वाला दही लिया है, तो जिसे हमें अच्छे से फेंटना है। इसे नॉर्मल दही या फिर छाछ से बनाया जाता है, बटर मिल्क जिसे कहते हैं, उसका इस्तेमाल करके इस वड़े को बनाया जाता है। तो मैंने यहाँ पे सिक्स टेबलस्पून जितना दही लिया है, उसको अच्छे से हमें बीट करना है, फेंट लेना है। उसमें से बबल्स भी ख़त्म हो जाने चाहिए और, और ये एकदम सॉफ्ट हो जाना चाहिए। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, बटर मिल्क की तरह इसे हम बना लेंगे। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छी लस्सी, गाढ़ी लस्सी बन गई है, आप देख सकते हो। अब इसमें हमें मिक्स करना है जुवार का आटा, जो हम रोटी बनाते हैं, जुवार की रोटी जो मोटी वाली आती है वो बनाते हैं, उसका आटा लेंगे दो Cup भर के। इसे ऑथेंटिक तरीके से बनाना है तो यही तरीका बेस्ट है। इसमें हमें जुवार डालना है, तो जुवार के वड़े भी इसे बोलते हैं या फिर खाटे वड़े भी इसको बोला जाता है। गुजरात में khatta vada ऐसा बोलते हैं। थोड़ा सा पानी, हल्का सा पानी लेंगे और आटा गूँथ लेंगे हम अच्छे से। इसे हमें बहुत सॉफ्ट नहीं गूँथना है, नॉर्मल ही हम जो रोटी बनाते हैं, जुवार की जो रोटी हमारे गुजरात में उसको रोटला बोलते हैं, उसी तरह का आटा इसको हमें आटा लगाना है। उसके बाद इसे हमें दो से तीन घंटे या फिर ओवरनाइट तक इसे ढक के रखना है। अगर आप ज़्यादा खट्टा गोटा खाना पसंद करते हो तो आप उसे ओवरनाइट तक ढक के रखो, या फिर नॉर्मल आप इसे दो घंटे में इससे आप वड़े बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो घंटे रखा है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे मसाला। तो मसाला में मैंने डाला है अदरक लहसुन और मिर्ची की पेस्ट। तीन टेबलस्पून हमें डालना है इसमें टिल। नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से, हल्दी डालेंगे वन फोर टेबलस्पून और वन फोर टेबलस्पून डालेंगे धनिया जीरा पाउडर। लाल मिर्च डालेंगे हम वन टेबलस्पून और थोड़ा सा गरम मसाला इसमें ऑप्शनल है, अगर डालना चाहो तो डाल सकते हो। दो घंटे के बाद ये जो आटा है ना वो एकदम सॉफ्ट हो गया है, जो हमने लगाया था आटा। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और सभी ingredients को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के घोल जैसा रेडी करना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। इस तरह से थोड़ा सा ठीक बैटर रेडी करना है।
एक मेन ingredients मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ जो है नींबू। तो जो vada है उसे हम जब तेल में फ्राई करते हैं तो ये जो ऑयल होता है वो सोक कर लेता है vada. तो इस तरीके से अगर आप इसमें थोड़ा सा नींबू डाल देंगे तो जो vada है वो तेल कम पीता है और अच्छे से फूल के डबल भी हो जाता है। आप देख सकते हो इसमें मैंने कोई भी बेकिंग सोडा, इनो का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। फिर भी ये जो वड़े हैं बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे क्योंकि इसको हमने दो घंटे के लिए मैरिनेट करके रखा था। अगर आप एक हाँ रात को बनाते हो और फिर मैरिनेट करके रखते हो तो ये बहुत ही अच्छे से बनते हैं। तो ऑयल ले लेंगे हम और ऑयल को मीडियम आंच पे गरम करना है और फिर इस तरह से हमें वड़े डालते जाना है ऑयल में। ये jowar ka atta है तो आसानी से ये चिपकता नहीं है और गिर जाता है, तो गोल गोल वड़े वड़े जो है ना वो हम आसानी से बना सकते हैं। तो सारे वड़े इस तरह से मैं डाल दे डाल दूँगी ऑयल में। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है ऑयल में डालते वक्त। अगर आप हाथों से कंफर्टेबल नहीं है तो इस तरह से चम्मच की हेल्प से भी आप वड़े बना सकते हो। वड़े को दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें तल लेना है अच्छे से। ये बहुत ही ऊपर से क्रंची हो जाते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आपके यहाँ पे सातम में कौन-कौन सी रेसिपी बनती है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। ये वड़े हमारे यहाँ तो लगभग हर साल बनते हैं, उसके साथ पातरा बनता है और सारी जो जो रेसिपी बनती है हमारे यहाँ वो मैंने प्लेलिस्ट में डाल दी है। रांधन छठ का प्लेलिस्ट है, sitra satam लिखा हुआ होगा, तो लास्ट में वीडियो के एंड में भी मैं वो लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप सातम की रेसिपी देख सकते हो। और बहुत ही फ्लफ़ी है ये, आप देख सकते हो। इसको तोड़ के भी मैं दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छे लगते हैं और इसे आप दो से तीन दिन आराम से खा सकते हो। पहले के टाइम पे तो हम इसे बहुत दिन तक खाते थे, लेकिन अभी के टाइम सभी लोग नहीं खाते हैं, तो दो से तीन दिन तो आराम से ये चल जाता है। और क्वांटिटी आपके हिसाब से आप बना सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। Thank you.